हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंसीधर, RND Digital में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का हमारा जो टॉपिक है, मैं आज आपको बताने वाला हूं कि वेबसाइट का स्पीड कैसे चेक करें, वो भी मोबाइल पे एंड डेस्कटॉप पे। फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही सही सुना। मान लीजिए कि हम किसी के वेबसाइट में जाते हैं, मोबाइल से जाते हैं या हम डेस्कटॉप पे जाते हैं। ऐसे केस में अगर हमें ये एक्सपीरियंस होता है कि हमने उसका वेबसाइट यूआरएल जब विजिट किए, लोडिंग होने में टाइम लग रहा है, यानी गोल गोल घूम रहा है, ऐसे केस में यूजर का एक्सपीरियंस बहुत खराब हो जाता है और चांसेस ये होता है कि वो यूजर्स जो है वो दूसरे वेबसाइट में चला जाता है और कंपटीटर के वेबसाइट में भी चला जाता है। इमेजिन करिए कि आपके वेबसाइट में अगर ऐसा है, यानी आपका वेबसाइट का जो लोडिंग स्पीड है मोबाइल पर या डेस्कटॉप पे बहुत ही स्लो है या खराब है, और आपको आपके जो यूजर्स है जो आए थे आपके वेबसाइट में, आपके लोडिंग स्पीड का एक्सपीरियंस खराब की वजह से वो आपके कंपटीटर या दूसरे वेबसाइट में चले जाते हैं, यानी आपने लीड वेस्टेज किया, आपने जो लीड आपको आया वो आप लीड को कैप्चर नहीं कर पाए क्योंकि वो यूजर्स है वो चला गया, उसको खराब एक्सपीरियंस हुआ। ऐसे केस में फ्रेंड्स ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है as a social media marketer, या फिर हम अगर एक वेबसाइट के ऑनर है, हमें ये जानना बहुत जरूरी हो जाता है कि हमारा वेबसाइट का जो लोडिंग स्पीड है या हमारा वेबसाइट का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा है या बुरा है मोबाइल पे एंड डेस्कटॉप पे। सो, आज मैं आपको एक टूल्स बताऊंगा, वो है गूगल्स का ही tool, page speed insight tool. इस टूल के माध्यम से मैं आपका वेबसाइट का जो परफॉर्मेंस है, स्पीड है मोबाइल में एंड डेस्कटॉप पे क्या है, कैसे है, वो मैं आपको बताऊंगा, और ये अच्छा है बुरा है ये भी बताऊंगा। इसके साथ साथ आपको आपका वेबसाइट का जो स्पीड है या परफॉर्मेंस है उसको आप कैसे इंप्रूव करें मोबाइल पे या डेस्कटॉप पे, वो भी मैं आपको बताऊंगा इस टूल के माध्यम से। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं, मेरा आपको रिक्वेस्ट है इस वीडियो के एंड तक आपको जरूर बने रहना है, और एंड पे अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। और एक स्पेशल रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, मेरा आपको रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए ही तो लाते रहते हैं फ्रेंड्स। चलिए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे
हम ऑलरेडी कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मैं ऑलरेडी गूगल पे हूँ। ये जो टूल्स आपको बताने वाला हूँ ये गूगल का ही टूल है। आपको गूगल में आपको टाइप कर देना है। ये देखिए पेज स्पीड इनसाइट करके आपको गूगल में टाइप कर देना है, पेज स्पीड इनसाइट। तो जैसे ही पेज स्पीड इनसाइट आप टाइप करेंगे तो सबसे टॉप में आपको ये वाले यूआरएल दिखाई देंगे, page speed dot web dot D E V. ये यूआरएल्स आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो ये यूआरएल पे आपको क्लिक करना है, या फिर इसको ओपन इन आप न्यू टैब भी कर सकते हैं। मैं पहले से ओपन करके रखा है। देखिए ये वाले यूआरएल से, ये यूआरएल है page speed dot web dot D E V, इसको आप ध्यान से देख लीजिए। आपको इसी यूआरएल पे चेक करना है। ये ज्यादातर राइट रिपोर्ट देता है बिकॉज ये गूगल का ही टूल है, तो मतलब एरर का चांसेस कम से कम होता है। सो यहाँ पे आपको एंटर करना है। यहाँ पे देखिए एंटर ए वेब पेज यूआरएल लिखा है। आप जिस भी वेबसाइट का आप स्पीड चेक करना चाहते हैं मोबाइल वर्जन में या फिर उसका डेस्कटॉप वर्जन में, आप उसका यूआरएल यहाँ एंटर कर दीजिए। आपका वेबसाइट हो या फिर आपका किसी भी क्लाइंट का वेबसाइट हो, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ। ये देखिए, ये हमारा वेबसाइट है RND Digital. आपका करना होगा आप वेबसाइट का यूआरएल को कॉपी यहाँ पे हम कर लेते हैं। जो RND Digital का जो यूआरएल है उस यूआरएल को मैं कर लेता हूँ कॉपी। सो आप देखिए मैंने कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे enter URL web page URL लिखा हुआ है, तो इसमें आपको कर देना है पेस्ट। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए एनालाइज लिखा हुआ है, जो ब्लू कलर का बॉक्स है, आपको एनालाइज पे क्लिक कर देना है। सो जैसे आप एनालाइज पे क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा टाइम लगाएगा, ऐसा नहीं कि आपने क्लिक किया और तुरंत और रिपोर्ट निकल आएगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। आप टॉप पे देख सकते हैं अभी रिपोर्ट जनरेट हो रहा है। टॉप पे देख सकते हैं यहाँ पे दो चीज दिखाई दे रहा है, एक तो मोबाइल लिखा हुआ है और एक डेस्कटॉप लिखा हुआ है। सो यहाँ पे आप मोबाइल वर्जन भी चेक कर सकते हैं, डेस्कटॉप वर्जन भी चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले इसका डेस्कटॉप वर्जन चेक करके बताता हूँ। सबसे पहले हम दोनों का स्कोर देख लेते हैं। यहाँ आप देखिए जो डेस्कटॉप वर्जन है, डेस्कटॉप वर्जन में इसका स्कोर है 89 और ये 52 89 के बीच में है, और यानी इसका डेस्कटॉप वर्जन का जो परफॉर्मेंस स्कोर है 89 है, यानी बहुत बुरा नहीं है और अच्छा भी नहीं है, ठीक ठाक है। अभी अगर ये मोबाइल वर्जन का हम बात करें, यहाँ पे मोबाइल वर्जन का स्कोर जो है वो 62% है, यानी 62 है, वो भी हम मीडियम कैटेगरी में है, तो बहुत ही बुरा नहीं है और एकदम अच्छा भी नहीं है। तो यहाँ पे जो कलर कोड है आपको मैं डेस्कटॉप वर्जन में आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे ये तीन कलर कोड आपको समझने का बहुत जरूरी है। पहला कलर कोड क्या है, ये देखिए रेड है। ये रेड का मतलब यह है कि अगर आपका परफॉर्मेंस स्कोर जो है 0 टू 49 के बीच में होता है तो आप ये रेड जोन में होंगे और ये जो सर्कल है वो रेड में दिखाई देगा। तो अगर आपका ये रेड जोन में है आपके यूआरएल या आपका वेबसाइट, तो आपको बहुत सारे चेंजेस करने के जरूरत होंगे। सिमिलरली अगर आपका, आप ये ऑरेंज जोन में है यानी 50 टू 89 है, तो आप सेफ जोन में है, तो मेजर चेंजेस करने का जरूरत नहीं होगा, छोटा मोटा चेंजेस का रिक्वायरमेंट होगा। सो 89 जो है या 50 टू 89 जो स्कोर है वो सेफ जोन है, आप मान के चलिए। उसके बाद आता है जो ग्रीन जोन, यहाँ पे देखिए ग्रीन कलर मेंशन हुआ है, जो है 90 टू 100 के बीच में। अगर आपका स्कोर 90 टू 100 के बीच में है तो ज्यादा चिंता करने का जरूरत नहीं है, मतलब आपका ठीक ठाक है, बढ़िया है। सो इसमें थोड़ा सा छोटा मोटा कुछ आपको चेंजेस करना रहेगा। तो ये जो दोनों स्कोर है ये डेस्कटॉप पे और मोबाइल पे अलग अलग होंगे। देखिए ये सिमिलरली यहाँ मेरे डेस्कटॉप पे 89 है और ये देखिए मोबाइल पे जो है ये 62 है।
अब हम चेक करते हैं। यहाँ पे एक चीज आपको मैं दिखाना चाहूंगा कि ये 89 स्कोर जो है वो आया कैसे, कहाँ से, मतलब उसका कैलकुलेटर भी आप यहाँ चेक कर सकते हैं। ये देखिए मैं सी कैलकुलेटर जो है इसको ओपन कर देता हूँ। ये मैं आपको थोड़ा टाइम के बाद बताऊंगा। सबसे पहले ये जो इसका मैट्रिक्स है वो एक बार समझ लेते हैं। इसका मैट्रिक्स में आप देख सकते हैं कुछ चीजें यहाँ दिया गया है। सो मैट्रिक्स में जो पहला चीज है वो है लिखा है first contentful paint. First contentful paint का मतलब यह है कि कोई भी आपके यूआरएल्स पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद जो लोडिंग होता है तो उसके लिए मतलब लोडिंग होके जो पहला आ, मतलब कुछ भी चीजें जो दिखता है उसमें क्या कितना टाइम लगाता है। तो आपके वेबसाइट के यूआरएल में क्लिक करने के बाद जो पहला एलिमेंट्स दिखता है फर्स्ट कंटेंटफुल पेंट, तो उसमें यहाँ पे दिखाया है कि 0.6 सेकेंड और ये ग्रीन कलर में है, यानी ठीक है, बढ़िया है। सो इसमें आपको कुछ ओरी होने का जरूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ देखिए जो सेकंड है मैट्रिक्स वो है time to interactive. Time to interactive का मतलब यह है कि आपके वेबसाइट में जो पहले किसी ने एंटर किया, एंटर करने के बाद एक पहला एलिमेंट्स जो दिखा उसको, पहला एलिमेंट जो दिखा उसको जिसके साथ वो इंटरैक्टिव कर सकता है, उस वो उसमें कितना टाइम्स लगाया, वो है 1.1 सेकेंड। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो भी ग्रीन कलर में है, यानी आपको इसमें ओरी होने का जरूरत नहीं है। सिमिलरली आप लेफ्ट में देख सकते हैं टोटल ब्लॉकिंग टाइम जो है वो भी ग्रीन कलर में है, इसमें आपको ओरी होने का जरूरत नहीं है। क्यूमुलेटिव लेआउट शिफ्ट, यानी अगर आप कोई भी आपके यूआरएल्स में या कोई भी लिंक पे क्लिक करते हैं, वो क्लिक करने के बाद उसको रिस्पॉन्स करने के लिए जो टाइम लगता है वो कितना है, ये टाइम जितना कम होगा उतना अच्छा है। हालांकि यहाँ पे 0.01 सेकंड है, इससे तो और कम नहीं हो सकता। तो ये सारे ग्रीन है, यानी आपका ये जो हेल्थ है ये बहुत ही बढ़िया है, ये मैट्रिक्स आपको बढ़िया बता रहा है। उसके बाद आते हैं, ये देखिए स्पीड इंडेक्स जो ऑरेंज में दिखाई दे रहा है और लार्ज कंटेंटफुल पेंट लिखा है, ये भी ऑरेंज में है, यानी बहुत ज्यादा ओरी होने का जरूरत नहीं है, आप सेफ जोन में है। स्पीड इंडेक्स मतलब आपका टोटल वेबसाइट जो है लोड होने के लिए कितना टाइम लगा, ये 1.9 सेकेंड से, वो भी अच्छा है। इसको अगर और इम्प्रूव आप कर सकते हैं तो बढ़िया है, ग्रीन में आया तो बढ़िया है। तो यहाँ पे ये मतलब मैट्रिक्स ये दिया हुआ है, यहाँ पे आपको जजमेंट आ जाएगा कि आपका वेबसाइट का परफॉर्मेंस क्या है। अब मैं आपको बताने वाला हूं इसका जो कैलकुलेटर दिया हुआ है ये छह मैट्रिक्स के बेसिस पे कैलकुलेटर है। यहाँ देखिए लाइट हाउस स्कोरिंग कैलकुलेटर है और ये छह चीज यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया एफसीपी फर्स्ट कंटेंटफुल पेंट, उसका वैल्यू क्या है, उसका मैट्रिक्स का स्कोर क्या है, और ये जो फीचर्स है इस फीचर्स का वेटेज कितना है, 10%। देखिए आप, ओके। अभी ये एसआई स्पीड, स्पीड इंडेक्स जो है उसका वेटेज है यहाँ 10% आप देख सकते हैं। ये एलसीपी लार्जेस्ट कंटेंटफुल पेंट, उसका वेटेज बहुत ज्यादा है, ये 25% है। अब ये टीटीआई टाइम टू इंटरैक्टिव, तो टाइम टू इंटरैक्टिव जो है उसका वेटेज जो है 10% है। और टीबीटी टोटल ब्लॉकिंग टाइम, उसका जो स्कोर है वो 30% है, और सॉरी स्कोर नहीं वेटेज। सो सीएलएस यानी क्यूमुलेटिव लेआउट शिफ्ट, तो उसका जो वेटेज है 15% है। यानी ये छह इंडेक्स जो है, ये छह मैट्रिक्स जो है उसके बेसिस पे ये वेटेज का परसेंटेज है, उसके हिसाब से ये डिसाइड करता है कि आपका वेबसाइट का परफॉर्मेंस स्कोर क्या है, बढ़िया है, खराब है, क्या है। अभी यहाँ पे देखिए ये कैलकुलेटर में अराउंड 90% है बता रहा है हमारा वेबसाइट का स्कोर, यानी बहुत ही बढ़िया है। अब चलते हैं इससे पहले, ओके हम यहाँ थे। अब ये सेम चीज जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ये देखिए यहाँ पे मैं आपको साइमल्टेनियसली मोबाइल वर्जन में दिखा दे रहा हूँ। मोबाइल वर्जन में देखिए मेरे यहाँ पे जो लार्जेस्ट कंटेंटफुल पेंट है, यहाँ पे आप देखिए रेड मार्क है, यानी इसमें इंप्रूव करने का जरूरत है। तो अगर आपका वेबसाइट आप कोडिंग में बनाए होंगे तो आप डेवलपर को इसका डेटा आप दे सकते हैं। अगर आप खुद बनाए होंगे तो इसमें आप इंप्रूव कर सकते हैं। मान लीजिए कि वो वर्डप्रेस में हो या फिर आपका शॉपिफाई में हो, तो ये, ये जो रेड मार्क है यानी ये चिंता का विषय है, इसको आपको इंप्रूव करना पड़ेगा। अब चलते हैं थोड़ा सा नीचे, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आप जाएंगे, यहाँ पे देखिए अपॉर्चुनिटी लिखा हुआ है, यानी आपके वेबसाइट में ये चीज अगर आप करते हैं, ये चीजों में अगर थोड़ा सा आप चेंज लाते हैं, ये जो सजेशन यहाँ पे दिया जा रहा है, तो आपके वेबसाइट का स्पीड में इंप्रूव हो सकता है। अब यहाँ पे अगर आपको ये चेंज करना है नहीं करना है आप पे डिपेंड है, क्योंकि ये ऑरेंज मार्क में है यानी आप सेफ जोन में है। तो यहाँ पे क्या लिखा है देखिए, serve image in next gen formats, यानी आपका ये जो इमेज है ये नेक्स्ट जेन फॉर्मेट में देने के लिए बता रहा है। और इसमें ये देखिए जो डाउन एरो है, इसमें अगर आप क्लिक करेंगे तो डिटेल्स में वो बता रहा है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे ये सारे चीजें देखिए, आपका ये रिसोर्सेज यूआरएल यहाँ पे बता दिया, कौन से कौन से यूआरएल्स का इमेज का बता रहा है, तो आपको यहाँ पे यूआरएल्स मिल गया, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, राइट। उसके साथ साथ ये देखिए ये रिसोर्सेज साइज यहाँ पे बता रहा है और पोटेंशियल्स ये बता रहा है, यानी आपके जो ये इमेजेस है, ये इस यूआरएल में ये इमेज पड़ा है उसका साइज ये है, लेकिन ये साइज आप दोगे तो ये चीजें इंप्रूव हो जाएगा। ये पोटेंशियल सेविंग का साइज देने के लिए बता रहा है, अगर ये साइज दोगे तो आपका चीजें इंप्रूव हो जाएगा। तो ये था सो पहला अपॉर्चुनिटी जो ये बता रहा है कि serve image in next gen format. उसके बाद देखिए properly size images. Properly size images का मतलब ये है कि कुछ इमेजेस के साइज थोड़ा सा यहाँ गड़बड़ी है, बट फिर भी ठीक ठाक है क्योंकि ये ऑरेंज कलर में है। स्टिल अगर आप इसको ठीक कर लेते हैं तो ये ग्रीन मार्क आ जाएगा। सो यहाँ पे देखिए ये क्या कौन से कौन से इमेजेस का बता रहा है, ये आप देखिए। सो ये जो है यहाँ पे ये सारे इमेजेस है, ये यूआरएल में आप चेक कर सकते हैं। यानी यहाँ पे भी थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी है आपको आपके वेब पेज का स्पीड को इंप्रूव करने के लिए। अब सबसे जो फ्रेंड्स, अभी सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है इस सीरीज में ये ये है, यहाँ आप देख सकते हैं, मतलब यहाँ पे ये बता रहा है कि आपका जो वेबसाइट का स्पीड के लिए जो मेजर प्रॉब्लम क्या है। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दो चीज आपको समझने का जरूरत है। डेस्कटॉप में ये बता रहा है ये सारे चीजें, बट जरूरी नहीं है कि यही सारे चीजें मोबाइल वर्जन में भी यही सारे प्रॉब्लम होंगे। मोबाइल वर्जन में हो सके कुछ अलग प्रॉब्लम होंगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैं मोबाइल वर्जन पे जा रहा हूँ, अब ये मोबाइल वर्जन पे देखिए ये डिफरेंट प्रॉब्लम है, और इसका देखिए अपॉर्चुनिटी में मोबाइल वर्जन में डिफरेंट है, और डेस्कटॉप में आप देखिए डेस्कटॉप में यहाँ पे अपॉर्चुनिटी में डिफरेंट है। यानी सेम वेबसाइट है, उसके मोबाइल वर्जन में डिफरेंट प्रॉब्लम है या डिफरेंट अपॉर्चुनिटी है, और मोबाइल वर्जन में उसका डिफरेंट प्रॉब्लम है, डिफरेंट अपॉर्चुनिटी है। अभी यहाँ पे जैसे डेस्कटॉप वर्जन में हम चेक कर रहे थे, बात यह है कि ये जो रेड मार्क है यानी आप डेंजर जोन पे है, ये जो पॉइंट से बता रहा है ये सारे पॉइंट्स पे आपको डेफिनेटली काम करना पड़ेगा। जैसे कि हम जानते हैं कि अगर हम वेबसाइट की स्पीड चेक कर रहे हैं, क्यों चेक कर रहे हैं? क्योंकि हम वेबसाइट की स्पीड इसके लिए चेक कर रहे हैं ताकि उसका वेबसाइट का स्पीड कैसे इंप्रूव किया जाए। अगर हमारे वेबसाइट की स्पीड बराबर है तो इंप्रूव करने का जरूरत नहीं, अगर स्पीड बराबर नहीं है तो अपने को इंप्रूव करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे जैसे कि एक एक मैं आपको बता रहा हूँ, जो पहला प्रॉब्लम यहाँ पे बता रहा है वो है ensure text remain visible during web front load. दूसरा आपको बता रहा है कि does not use passive list listener to improve scrolling scrolling performance. यहाँ पे बता रहा है कि image element do not have explicit, इसका विड्थ और हाइट बराबर नहीं है। यानी ये सारे प्रॉब्लम्स जो है, ये सारे प्रॉब्लम्स आपको सॉल्व करने पड़ेंगे। यहाँ पे आप डाउन एरो में क्लिक करेंगे तो ये डिटेल्स में बता रहा है, तो यहाँ पे आपको रेफरेंस मिल सकता है। तो यहाँ पे किसी पे भी आप डाउन एरो पे क्लिक करेंगे, देखिए ये पूरा डिटेल्स यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे बात यह है कि अगर आप खुद वेबसाइट डेवलप किए हैं तो आपको ये एक एक चीज को आपको ठीक करने पड़ेंगे। सो, अगर आपने डेवलप नहीं किए हैं, आपका डेवलपर कोई और है, अगर आपका डेवलपर मान लीजिए कि आपने कोडिंग वाले वेबसाइट बनाए हैं तो ऑब्वियस बात है तो आपके डेवलपर को देना पड़ेगा ये रिपोर्ट निकाल के, या फिर डेवलपर को बताना पड़ेगा कि आप ये पेज स्पीड इनसाइट आप चेक कर लीजिए, उसमें जो प्रॉब्लम्स है वो सारे प्रॉब्लम को आप सॉर्ट आउट कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जब प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करेंगे आपको दोनों मोबाइल वर्जन, ये जो मोबाइल वर्जन है और डेस्कटॉप वर्जन जो है, दोनों को ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि बहुत ज्यादा पब्लिक जो है आजकल मोबाइल से आ रहे हैं, तो हमेशा मोबाइल वर्जन और डेस्कटॉप वर्जन जो है इक्वली इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि आपने खाली डेस्कटॉप वर्जन पे सुधार कर दिया, मोबाइल में लोडिंग स्पीड जो है काफी खराब है, तो हो सके मोबाइल से जो पब्लिक आ रहे हैं तो उसका एक्सपीरियंस खराब होगा, वो बाउंस बैक करेगा, तो आपने जो वेबसाइट बनाया है वो पर्पज सॉल्व नहीं होगा। अब मैंने यहाँ पे एक लास्ट चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने मेरा यूआरएल जो RND Digital है उसको ऑडिट किया तो ये रिपोर्ट मिला। अभी जरूरी नहीं है कि आप जब आपके यूआरएल ऑडिट करेंगे सेम प्रॉब्लम दिखाई देगा, ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि जैसे हम अलग-अलग इंसान है, अलग-अलग बीमारी होते हैं, सिमिलरली अलग-अलग यूआरएल्स के अलग-अलग प्रॉब्लम्स होंगे। तो आप ऐसे मैच एग्जैक्टली मैच नहीं करना, अरे इनका ये प्रॉब्लम था, मेरा ये प्रॉब्लम है तो शायद बराबर नहीं है, ऐसा नहीं है। हर एक यूआरएल में डिफरेंट प्रॉब्लम्स होंगे। तो फ्रेंड्स ये जो है ये मैट्रिक्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको आपका वेबसाइट स्पीड तो डेफिनेटली इंप्रूव करना चाहिए।
फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके कोई फ्रेंड्स के काम के है तो प्लीज़ उनको शेयर करना। हाँ फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। और एक इंपॉर्टेंट बात है फ्रेंड्स, अगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, स्पेशली आपने फेसबुक सीखना है आपको या फिर लिंक्डइन सीखना है, उसका कंप्लीट प्लेलिस्ट आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएंगे, तो उसको आप जरूर चेक करें। फ्रेंड्स, इस टाइप के हमारे RND channel का आप सारे वीडियो देखते रहिए, डिजिटल मीडिया मार्केटिंग आप सीखते रहिए। अगर आपको कोई डाउट है, कुछ क्वेरी है, आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स अगले इंटरेस्टिंग वीडियो है वीडियो में। Thank you so much friends, thank you for watching, have a good day.